सब्सक्राइब कीजिए ब्रिश एस्पेशल को और दवाईए इस बेल आइकन को ताकि ऐसे ही ज्यान बर्धक बीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके ओम स्री गनेशाय नमः नमस्कार मित्रों आज के बीडियो में मैं आप से बात करने वाला हूँ कि बिरिश भरासी वालों के लिए 24 जून 2020 का दिन कैसा भी इतने वाला है आज के दिन आपके जीबन में क्या क्या पड़िवर्तन होगा क्या क्या बदलाब होगा अगर आप ये साड़ी बाते जानना चाहते हैं तो बड़े ही ध्यान से इस वेडियो को आप सुनते रहें मित्रों इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुबह रंग, सुबह अंक और अनोखा तोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें तो अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से आपके आज के दिन के बारे में सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके आज के दिन के धन संपत्ती के बारे में मित्रों पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय सामाने से बहुत ज्यादा नीचे है आज के दिन आपके पास जो पैसे आएंगे उन पैसों को बचा कर रखने में आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा और इसी वजह से आपके पास पैसे जियादा मात्रा में नहीं रहने वाले हैं वैसे अगर आपके स्वास्त की बात की जाए तो स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बेहितर और शांदार रहेगा आज के दिन अपने मन में आप नकारात्मक भावनाओं को जगह बिलकुल भी न दें आज के दिन अपने मन को आप साफ रखने का प्रयास करें क्योंकि अगर आप ऐसा कर पाते हैं आपके मन में किसी भी विक्ती के लिए नकारात्मक बातें नहीं रहती हैं तो मानसिक तोड पे आप काफी जयादा मजबूत होंगे और आपके श्वास्त में कहीं कोई शमस्या कहीं कोई बाधा नहीं होगी इसके बाद है आपका प्रेम शंबंध है मित्रों प्रेम शंबंध के दृष्टी कोन से आपका शमय सामान्ने तोर पे सही रहने वाला है आज के दिन अगर अपनी प्रेमिका से आप मुलाकात करते हो तो आपका प्रेम शंबंध शामान्ने होने के बाबजूद बहुत जयादा बेहतर और शांदार हो जाएगा और आपके प्रेम शंबंध में कहीं कोई शमस्या कहीं कोई परेसानी नहीं होगी इसके बाद है आपका पाड़िवार तो पाडिवाडिक जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने से बहुत ज्यादा नीचे है आज के दिन आपके घर पडिवार में किसी विक्ती के वजह से आपको दिक्कतों का शामना करना पड़ेगा आपके घर पडिवार में किसी विक्ती से आज के दिन आपको बिरोध का शामना करना पड़ेगा लेकिन आज के दिन अगर आपके घर पडिवार में कोई विक्ती आपका बिरोध करता है तो उन चीजों को आप इग्नौर करें नजर अंदाज करें अन्ने था आपके घर पडि सही रहने वाला है आज के दिन अपने कामकाज में अपने काड़े छित्र में अगर आप कोई पडिवर्तन करते हैं कोई बदलाब करते हैं तो यह पडिवर्तन यह बदलाब आपके कामकाज के दृष्टी कौन से शामान ने तौड़ पे सही रहेगा लेकिन बहुत ज्यादा बेहतर नहीं रहेगा इस बात को आप याद रखें आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है हरा और फिरोजी भग्यशाली अंक है आपके लिए आठ यनी की इट इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका शमय बहतर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत सा माननी है आज के दिन आप गडीब लोगों की शहायता करें पूरे मन से पूरे आस्था से पूरे एकागरता के शाथ आपका समय सांदार हो जाएगा और कहीं कोई शमस्या नहीं होगी तो इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें बेडियो को आप हर जगह सेयर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद राधे राधे